आज हम लोग 2-dimension and 3-dimension figure के बारे में समझेंगे क्या होता है ये और इसका formula derive करेंगे इसके अंदर गर 2-dimension में देखें rectangle, square and circle and 3-dimension में cubite, cube, cylinder, cone, sphere and hemisphere के बारे में देखेंगे देखेंगे 2-dimension का मतलब क्या होता है जिसमें 2-dimension हो जैसे length and breadth और 3-dimension में length, breadth and height तो सबसे पहले 2-dimension के अंतरगत rectangle के बारे में हम लोग देखते है रेक्टेंगल क्या होता है ये rectangle rectangle में ये figure बना दे रहे हैं ये figure इस तरह का होता है जिसमें length और breadth होता है ये L ये B L stand for length and B stand for breadth इसको figure भी देख लेते हैं एक मेंने बनाया है जैसे ये रहा ठीक ना इसमें ये रहा L और ये रहा B इसमें देखेंगे कोई height नहीं है ठीक ना इसमें length और breadth भर है तो ऐसे figure को two dimension figure के अंत्रगत रखा जाता है तो इसके बारे formula देखते हैं देख क्या होता है area of rectangle ये होता है length into breadth L into B तो इसको लिखते हैं इसको पर देख लिख लेते हैं length into breadth into breadth simply L into B इसको L B square unit बोलते हैं square unit square unit का मतलब क्या होता है जैसे अगर ये centimeter measurement होता तो यहाँ पर centimeter square square लिखे होते या square centimeter भी लिखते हैं बोथ हाथ सेम ठीना तो इसके अभी हमें square unit नहीं लिए हैं इसलिए हम simple square unit लिखकर रख देते हैं इसको ठीना कभी भी किसी भी exam में अगर कोई square unit छूट जाती है तो इसमें number कर जाता है इसलिए square unit लिखना इसका unit का संग लिखना जरूरी होता है इसलिए यह लिखना अब देखें इसके बाद area of rectangle हो गया अब इसके बाद देखेंगे यह rectangle का यह field है तो fields अगर starting यहां सले हम तो यहां से चलते वे फिर वापस अपने स्थान पर आ गए हम तो इसको जित्ता भी distance हमने cover किया उसको perimeter बोलते हैं तो perimeter rectangle की बाद करें तो हम पहले यहां से कर यहां L distance कबर करेंगे फिर B और देखेंगे यह L है तो यह भी L हो गया यह B है तो यह भी B हो गया तो L plus B plus L plus B तो यह हो गया L plus L to L plus B plus B to B 2 common ले लेंगे तो जगा L plus B ठीक ना तो यह perimeter of rectangle यह हो गया अब हम दो इसमें third formula देखेंगे diagonal of rectangle, diagonal of rectangle, diagonal of rectangle होता क्या है अगर हम इसको यहां से यहां मिला दें तो यह diagonal होता है rectangle का अब इसको derive कैसे करेंगे देखेंगे इसमें अगर बात करेंगे तो यह 90 डिग्री है तो इस और यह हो गया एक right angle triangle ठीक ना इसके बारे में देख लेते हैं यहां पर जैसे यह लिखा है यह है इस right angle triangle right angle triangle का मतलब इससे triangle इसमें three angle होते हैं ठेक ना एक यह angle एक यह और एक यह इसमें से कोई एक ऐंगेशन rok 90 degree हो जाये तो इस triangle को right angle triangle बोलते हैं तो इसमें हमना 90 degree यह रहा, तो इसलिए राइट एंगल ट्राइंगल हो गया, इसमें हम पाइथागोरस theorem लगाते हैं, तो पाइथागोरस theorem के बारे में भी देख लेते हैं, चूकि आज हम सारे फीडर के बारे में, फॉर्मला के बारे में यह बता रहे हैं, तो इसका फॉर्म ये राइट एंगल हो गया, राइट एंगल में, सबसे पहले किसी भी राइट एंगल ट्राइंगल में 90 डिगरी है। ये एंगल 90 डिगरी है। तो इसके सामने वाले साइड को ऐपो टैनियस बोलते हैं। ये पर पेंडिकूलर हो जाएगा। यह बेस होता है तो पाइथा एकॉर्डिन टो पाइथागोरस थेरम इन राइट ट्राइंगिल स्क्वाइर आफ हाइपोटेनिस इस इक्वल टू दर सम आफ स्क्वाइर आफ अदर टू साइट तो हम इसको लिख की भी बताते हैं इसमें लिखा है स्क्वाइर आफ हाइपोटेनिस इसको एच लिख लेते हैं सिप्गार आफ फाइपोटेनिस इस इक्वल टू दर इस एक्वल टू दर सम आफ Eleven ऋसक्वाइर आफ Azta too side तो इसमें परपेंदिकुलर को पी लिख लिए और बेस को B लिख लिए तो यह पाइथागुरस ठिरम यह होता है ठेक ना यह क्लाश 10 के 6 चेप्टर में एक पाइथागुरस ठिरम का एक टॉपिक है उसके अंतरगत यह लिखा हुआ है तो पाइथागुरस ठिरम से हम इसको हल करते हैं इसको हम D माल लेते हैं D stands for diagonal B square L square प्लस B square अधर two side का square का sum तो D का हो जाएगा यह square transpose होगा तो square root बन जाएगा तो यह लिखाएगा L square प्लस B square तो यह diagonal of rectangle drive हो गया इसके बाद rectangle के बाद square देखते हैं square के बाद square का figure square का मतलब होता है कि इसके दो dimension जो होते है उनका measurement सेम होना जाएगा सेम मतलब इसका length और breath दोनों सेम होगा तो इसको L और B तो लिख नहीं सकते इसका मतलब था कि लंबाई अलग चोड़ाई अलग बट इसमे length और breath सेम है तो इसको हम एक A स्रिपलेंग कर देते है length, breath सब कुछ सीकोल ठीना तो यह A और A होगा इस तरह हमने भी figure A लिख बनाया देख यह रहा है ठीना जिसमें सभी measurement इकोल है यह यह होगा इस तरह यह है ठीना square होगा इसका area of square केता हो जाएगा area of square area of square this into this side into side देखे, side into side इसको A इस into A भी बोलते है देखे, अलालग बुकों में सब जहें लिखा हुआ है कहीं A, कहीं A इसले मैंने सब लिख दिया अब चुकी दोनों A A ही है तो A into A is equal to A square square unit ठीना, तो area of square बोलें तो A square, square unit होगा ठीना, अब इसमें perimeter भी देख लेते हैं perimeter of square perimeter क्या होगा total distance cover ठीना, ये दिस, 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 दिस A, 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 A ये मतला 4 into side 4 into A is equal to 4 A unit फिर लास्ट, थर्ट फॉर्मला लिखा है perimeter हो गया, area हो गया, फिर diagonal of square diagonal, इसको भी हम इसे draw कर लेते हैं इसको D represent कर लेते हैं तो जगा यहाँ भी पाइथागुरा स्थिरम लगा देंगे ये रहा 90 रिगरी, इसको लिखेंगे, D square is equal to A square plus A square तो जगा 2 A square, D square A square ट्रांस्पोर हुआ, root under 2 A square तो A square का, square root इसमें से बाहर निकल जागा A तो जगा A रूट 2 रह जाएगा, 2 अंदर, root का अंदर रह जाएगा तो यह हो जाएगा, इसको simple ऐसे लेखते हैं root 2 into A, या root 2 into side तो इस square के बारे में भी हो क्या, आप circle देखते हैं circle circle का डाइगराम circle ठीक ना, तो circle का area क्या होता है, area of circle area of circle यह होता है, pi r square ठीक ना, यह हमने photo बनाया, एक एक यह देखिए यह रहा circle, ठीक ना, just पुरा circle जैसे गर आप चपाती का example ले सकते हैं, चपाती circle का बहुत अच्छा example है, area of circle, फिर इसके बाद होता है, perimeter of circle, ठीक ना, तो इस circle के लिए perimeter को circumference बोलते हैं, तो circumference आप circle लिख लेते हैं circumference of circle, यह होता है, 2 pi r, इसी को perimeter भी बोल सकते हैं, ठीक ना, same है, अब अगर circle हो गया तो इसके बाद देखें, semi circle की बात कर लेते हैं, semi circle का मतलब circle का आधा, तो हम circle का आधा यहाँ बना लेते हैं, पहले full circle बना लेते हैं, उसका आधा कर लेंगे, ठीक ना, यहाँ से आधा कर लेते हैं, यह हटा दिया, तो हो गया semi circle, देखें, यह राज semi circle, ठीक ना, तो semi circle का, एरिया केतना हो जाएगा, एरिया आप semi circle, एरिया आप semi circle, पाई आध स्कॉर्कार का हाफ कर देते हैं, वन बाई टू, पाई आध स्कॉर्कार, बट यहाँ पर अब circumference आप पेरिमिटर अलग लग हो जाता है, circumference, यह distance, यह होता है circumference, ठीक ना, तो circumference, half semicircle, देखिए, टू, पाई आध है, उसका हाफ कर देते हैं, टू, पाई, आर, अपॉन, आर, टू, टू, कैंसल, तो, पाई आर, अब पेरिमिटर की बात करें, तो पेरिमिटर लिख लेते हैं, पेरिमिटर आप semicircle, देखिए, पेरिमिटर क्या होता है, कि हम जहां चले हैं, वहीं वापस भी आए, बट circumference की में देखिए, यहां से यहां तक गए, वापस तो नहीं आए, वापस आने के लिए क्या करेंगे, यह distance को यहां भी चलेंगे हम लोग, देखिए, यह, तो यह यहां से चले, यह वापस आए, तो यह हो गया circumference, तो लिख देंगे, पाई आर, प्लस, यह distance क्या हो जाएगा, यह है diameter है, यह diameter आप circle, तो diameter आप circle क्या होता है, टू आर, double of radius, टू आर, अब इसमें आर, आर कॉमन है, आर कॉमन लेते हैं, पाई प्लस टू, यह आप टू प्लस पाई भी बोल सकते हैं, तो यह हो गया semi circle के बारे में, यह two dimension figure तीन थी, यह समाप्त हो गई, अब three dimension figure के बारे में देखते हैं, three dimension figure के अंदर पहला figure, cube wide, cube wide, cube wide क्या होता है, इसे, यह cube wide, ठीक न, इसमें cube wide और यह rectangle में यही फरक होता है, देखें, इस rectangle में length of breadth तो है, इसमें height नहीं था, इसलिए two dimension figure था, rectangle में, यह cube wide है, cube wide में, देखें, length भी है, breadth भी है, and height भी है, इसलिए यह cube wide हो गया, ठीक न, तो इसका diagram बना लेकिने करा, यह cube wide हो गया, ठीक न, यह L हो गया, length, breadth, and height, यह हो गया, तो इस length, breadth, height, cube wide में, सबसे परे surface, surface area of cube wide निकालेंगे, surface area of cube wide में, इस surface area, surface area का मतलब क्या होता है, यह हम आप आप बताते हैं, देखें, इस cube wide में अगर देखें, तो six surface है, six rectangular surface है, six rectangular surface है, जैसे यह top, bottom, front, back, side, और this side, ठीक न, one, two, three, four, five, six, six rectangular surface है, अगर इन six rectangular surface का अगर area निकाल का जोड़ देएं, तो surface area of cube wide पता चल जाएगा, ठीक न, तो सबसे पहले इस सबका अललग करके निकाल के हम बता देते हैं, देखें, area of rectangle one, देखें, इसको हम one बोलना है, इसको one, देखें, हमने यहाँ लिख रखा है, यहाँ, L लिखा है, यह B, ठीक न, यह L length है, और यह breadth है, तो L into B, तो इस उपर वाले surface का area निकल जाएगा, तो है L into B, L B, फिर लिखेंगे area of rectangle two, two किसको ले लेते हैं, इसके just पीछे वाले को, तो जो area उपर वाले करेगा, वही नीचे वाले rectangle सेट का रहेगा, इसलिए L into B इसको भी लिख लेते हैं, फिर area of rectangle three, तो three क्या हो जाएगा, यह हम सामने वाले को ले लेते हैं, देके सामने वाले में भी यह length और यह height, थी ना, L into H, L into H, H into L, ठीक ना, area of rectangle four, इसके जश्ट पीशे वाले को four ले ले रहे हैं, जो area इस rectangular sit करेगा, उसी का यह भी रहेगा, तो यह भी L into H हो गया, फिर अब है इस side वाले बचे, side वाले का भी लिख लेते हैं, area of rectangle five, five में देके इस वाले का भी जाएगा, breath into height, B into H, फिर area of rectangle six, area of rectangle six, same B into H, अगर इस सब को जोड़ा जाए, देखें क्या आता है, LBLB, 2LB, plus, फिर जगा, यह, 2BH, 2 times of BH, plus, 2 times of HL, ठीक ना, 2 times of HL, LH बोलें, चाहिए L, HL बोलें, कुछ दिक करने, ठीक ना, इसमें 2, 2, 2, 2, common है, 2 निकाल लेते हैं, तो जगा, 2LB, 2 times, into BH, plus HL, यह, अपना surface area of cube-oid निकल लिया, ठीक ना, इसके बाद आता है, lateral surface area of cube-oid, area of surface area of cube-oid, देखे, lateral surface area मतलब क्या होता है, यदि मैं इसके top और bottom के area को हटा दूँ, इसके top और bottom के area को हटा दूँ, ते lateral surface area of cube-oid निकल जाएगा, तो मतलब क्या, इन दोनों को मैं हटा दूँ, इन दोनों को, यह जो बचा, मतलब, यह 2LB हटा दू में हाँ से, तो यह बचे, तो इनको मैं लिख लेता हूँ, 2, इनको मैं पहले लिख लेता हूँ, 2AHL, plus 2BH, इसमें आगया 2, इसमें H भी common है, H, तो जगा L plus B, यह लेटर सर्फेशरी आप क्यूबाइड निकल लिए, इसमें एक फोला बनता है, वालूम निकालने के लिए, देखें, वालूम क्या होता है, वालूम का मतलब होता है, अगर इस क्यूबाइड अगर यह खाली होता, अंदर से खाली होता, मतलब कि एग्जांपल लेते हैं, माचिस की डिब्बी, या संदूक, ठीक ना, अगर उसमें जित्ती हवा है, या उसमें कितना स्पेस है, इसमें समान रखा जा सकता है, वालूम से फाइंड किया आता है, लिखते हैं, इसको भी ऐसे लिख सकते हैं, बेस एरिया, इंटू हाइट, बेस एरिया, मतलब, ये नीचे वाले का एरिया कितना हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेथ, लेंथ इंटू ब्रेथ, और हाइट, तही हो गया, L, B, H, ठीना, L इंटू बी एज, लिख लेते हैं, L इंटू बी इंटू एज, ठीना, ये हो जागा, Q वीड, ठीना, एक डाइमेंड्सन आजूर जाने कारण, एक क्यूब हो गया, तो Q डाइमेंड्सन, एक क्यूब आट खतम हो गया, अब क्यूब देखते हैं, जिसके तीनों मेजरमेंट सेम इक्वल होते हैं, Length, Breath, Height भी इक्वल होता है, तो इसलिए इसको A, A, A लिख लेते हैं, ठीना, इसका Length, Breath and Height, All are Equal, मेजरमेंट, तो इसका लिख लेते हैं, Surface Area, Area of Q, पहले वाले formula इसे एकर मैं एक बाद डिराइब करके बता रहता हूँ, जिससे पहले था, Surface Area of Q, Q void, L, B, B, H, and HL, ठीना, इसमें L, B, A है, B, B, A है, और H, B, A है, तो इसका स्थान पर लिख लेते हैं, A into A, A into A, A into A, A square, A square, A square, 1, 2, 3, 3A square, equal to 6A square, यह इससे भी derive हो जाता है, या, देखिए, इसमें हम क्या करें, किसी एक सर्फेस का area निकाल लेते हैं, ठीक न, जैसे इसका निकाल लेते हैं, A into A, A square, इसका A square हो गया, इसी तरह सबका A square, A square, A square होगा, तो 6 times A square हो जाएगा, तेखिए जाएगा, 6A square, ठीक न, इसी प्रकार इसका लेतेरल सर्फेस area भी होता है, लेतेरल सर्फेस area, आफ Q, लेतेरल सर्फेस में, बस इसके टॉप और बाटम के area को हटा देंगे, टॉप और बाटम के area को हटा देंगे, मतलब के वल 1, 2, 3, and 4 सर्फेस का area ही रहेगा, तो 4A square हो जाएगा, 4A square, volume of Q, volume of Q, यह जाएगा, L into B into H, तो इसमें जाएगा, A into A, into A, is called to AQ, AQ, आप इसके बाद सिलेंडर देखते हैं, इसको लिखते हैं, राइट सार्कूलर सिलेंडर, राइट सर्कूलर, सिलेंडर, इसको सिंप्ली सिलेंडर भी कॉल करते हैं, राइट सर्कूलर क्यों बोलते हैं, देखिए, एक सिलेंडर बनाया, इस तरह का, ये सिलेंडर हो गया, ठीज़ना, सरकल में है, एक सरकल ऐसे सिलेंडर भी बना सकते हैं, ठीज़न इसका फीगर में देखा देता हूँ, ये राज सिलेंडर, ठीज़ना, ये सिलेंडर है, ये हाइट आफ सिलेंडर, ये है कर्ब सर्फेस एरिया आफ सिलेंडर, ठीज़ना, ये इस तरह का है, ठीज़ना, और राइट क्यों बोलते हैं इसको, राइट इसलिए बोलते हैं, लेके ये जो है यह सरफेस के संग यहां 90 dev lore भन रहा है इस्ट्रेट है मड्द इसमें सरफेस के संग ये ड्रहा है 90 dev nose an सिलंडर नहीं है और इसके बारे में रहिएक सेटिए हम नहीं करेंगे हम जोक चलेंगे उसे सिलंडर को ले के चलेंगे को झीन होगया यह बेस रेडियुस इजन यह ऐट फिक सिलंडर में दो परकार के सरण सर्फेस हरिया होता है तो कर्ग سर disagree एरिया ही है, कब मतलब टेढ़ा, मुडा, मुडा हुआ, और यह जो दो ऊपर है यह flat surface area है, ठीजिया तो जब curve surface area निकालेंगे तो क्योई इसी को निकालेंगे, और जब total surface area निकालेंगे तो इस curve surface area को इन दोनों को भी add करेंगे, तो total surface area या निकल जाएगा तो इसको इस एरिया बिकालने के लिए क्या करेंगे देखे एक न ले लिया इसको पहले इसकी तरफ चाड़ोर तरफ लपेत लिया यहां से लपेत लेते हैं यह लपट गया, एक्जक्ट इसके मेजर्मेंट का अगया, ठीक न, अब देखें इस रेक्टोंगलर सीट को जब ओपन करेंगे, ये open किया ये rectangular seat तो इस rectangular seat के ये जो breath है breath हो जाएगा height of cylinder की तो इस breath को h लिख लेंगे और ये जो length है ये length क्या हुआ जब हमने इसको लपेटा तो area of circumference का बराबर इसका length हो जाएगा circumference of base तो इसको open कर लेते हैं अगर मैं इसका area निकाल लूँ तो इस curve surface area आप cylinder भी निकल जाएगा तो इसको बात करते हैं देखे इसको जुरुत नहीं इसको मिटा देते हैं यहाँ पर एक seat लगा ये लगा इसको open किया ये रहा है rectangular seat ठेना तो अगर मैं बोलूँ इसको curve surface area surface area of cylinder curve surface area of cylinder ठेक न ये रहाँ इसमें क्या होगा area of rectangular seat area of rectangular set क्या हो जाएगा L into V rectangular seat के बारे में मालूँ है तो जब V है ये edge के बढ़ा हो जाएगा और ये जो length है ये circumference है base base क्या है circular है circle के form है तो ये जगा 2 pi r तो length लिख लेते हैं length जाएगा 2 pi r और breadth as तो formula क्या बन गया 2 pi r as ठेक न ये formula हो गया अब इसकी बाद total की बात करें तो लिखेंगे total surface area of cylinder देखें इसी को CSA बोलते हैं CSA of cylinder ठेक न इसी को total surface total surface area half cylinder इसी को बोलते TSA TSA half cylinder इसमें क्या हो जाएगा इसका area तो होगा ही अब उपर और नीचे जो इसका area ये राट 2 pi r h प्लस ये जो ऊपर में circular surface है है ना उसका भी तो area count होगा तो ये जगा pi r square इस circular का pi r square और इस नीचे का भी तो pi r square pi r square 2 pi r square तो इसमें हम common निकालते हैं 2 pi r common है यहाँ जगा h plus half ये फ्रमुला हो गया ठी ना अब इसमें volume of cylinder निकाल लेते हैं यहाँ लेक लेते हैं volume of cylinder base area into height base area क्या है इसके base का area कितना है pi r square circular area of circle तो pi r square into height h यह बन गया pi r square h ठी ना यह volume cylinder हो गया अब इसके बाद कौन देखते हैं कौन क्या होता है कौन इस तरह का होता है इसका base circle में है और जो top है वो tip के form में है यह tip के form में है यह हो जाएगा कौन में यह ठी ना तो इसमें सबसे पहले curve surface area निकालते हैं यह राग curve surface area ठी ना तो लिखेंगे curve surface area curve surface area आफ कौन यह होता है pi r where l is is length height और l निकालते कैसे है देखी कि यह रहा यह perpendicular है 90 degree है यह l hypotenious base and perpendicular तो जाएगा root under देखे यह l square वही pythagoras formal लगाएंगे हमें यह आपर l square equal to h square plus r square ठीक ना तो यह l की value आजाएगी root under h square plus r square तो यह l निकाल लेंगे पहले यहां से help find कर लेंगे अगर question वे l नहीं दिया है यह 4 r दिया है तो इससे l निकाल लेंगे फिर इससे l निकालके value put कर देंगे फिर value आ जाएगी फिर total surface area इसी को csa ठीक ना और इसी को tsa लिखें total surface area surface area आफ कौन लीखें कब surface area यहां तक तो है यह कब surface area यह bottom का भी area अगर count कर देंगे add कर देंगे तो total surface area देगा तो कर surface area पाई आर एल प्लस base area पाई आर स्क्वार इसमें पाई आर पाई आर कॉमन है पाई आर एल प्लस आर ठीक ना पाई आर एल प्लस आर यह आ गया कौन का आ गया अब volume of cone निकालते हैं volume of cone volume of cone लिखेंगे 1 by 3 πाई आर स्क्वार एज देखे volume of cone और volume of cylinder में कुछ similarity है उसको भी देख लेते हैं आपर अभी मैंने यहाँ पर लिखा था पिछली बार volume of cylinder volume of cylinder यह था πाई आर स्क्वार एज ठीक ना और volume of cone है 1 by 3 इसका मतलब इसके वालूम से यह वन थार्ड है ना एक तीहाई यह वन थार्ड कम होता है तो इसका मतलब क्या होता है जिससे अगर यह है cone यही पर मैं टाकिल यहां पर cylinder भी बना लेता हूँ थोड़ा सा यहाँ पर एक cylinder बना लेता हूँ सेम height का होना चाहिए यह सेम height का h होना चाहिए बेस आर होना चाहिए यदि इसमें से इसमें से इसमें पानी भर कर अगर इस सिलेंडर में डाला जाए तो इसमें से अगर तीन बार पानी डालेंगे तो इस सिलेंडर पुरी तरह भर जाएगा या इस सिलिंडर में से इसमें से पानी भर कि इसमें भरेंगे ते तीन बार भर जाएगा क्योंकि यह 1 by 3rd, 1 3rd है ठीना तेही सिमिलर्टी होती है ते इसका 1 ती हाई, 1 3rd हो जाता है यह, ठीक, कौन, कौन खतम, इसके बाद स्फेर देखते हैं इसफेर, इसफेर, देखिए, यह है सरकल, ठीना, सरकल है, इसकी हाईट नहीं है, सिम्पल टू डैमेंडशन है, ठीना, यह देखिए, इसफेर, यह स्फेर है, ठीना, अगर एक जामपल बात करें, तो अगर एक चपाती लिया जाए, तो सरकल है, अगर एक फूटपाल लिया जाए, तो वो स्फेर हो जाएगा, ठीक, इसका फीगर मना लेते हैं, देखिए, अगर ऐसे छोड़ दें, तो यह सरकल नजर आएगा, इसको थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं, तो इस तरह रिपेजन करते हैं, इसको, तो इसमें, कर्ब सर्फेस एरिया क्या हो जाएगा, कर्ब सर्फेस एरिया, सर्फेस एरिया, आफ इस फेर, फोर पाई आर स्क्वार, ठेक, और वालूम आफ इस फेर, फोर बाई थ्री पाई आर क्यूब, इसके बाद हेमिस्फेर देखते हैं, हेमिस्फेर, हेमिस्फेर का मतलर इसका आधा, आधा ही इस तरह का, जैसे अगर कुई एक तरबुजा लिया जाए, गोला भाला, गोले तरबुजा का तो स्फेर के फॉर्म में है, तो यह फॉर्मुला लगेगा, अगर उस तरबुजे को काट लिया जाए, आधा कर दिया जाए, इस तरह कब बनेगा ठीक ना तो यह जाएगा curve surface area स्या curve लिखने की भी जोदनी परती हैं पर क्योंकि यह curve होता ही है इसका कोई flat surface नहीं होता है इसलिए simple इसको surface area भी लिख सकते हैं ठीना तिया लिखेंगे surface area of surface area of hemisphere हाफ कर देते हैं इसको 2 pi r square फिर यहाँ पर लिखेंगे total surface area of इसको यहाँ पर कर लिख लेते हैं क्योंकि यहाँ पर दो surface मिल गया है कर देते हैं total surface area surface area of hemisphere यह जाएगा देखिए यह यहाँ से यहाँ तक 2 pi r square है बट उपर भी एक टू एक टू सर्कुलर area मिल गया अपने को ठीना तर्बुजा काटेंगे तो जस्ट इतो फ्लेट surface एक उपर का मिलेगा वह जाएगा pi r square तो कुल जाएगा 3 pi r square ठीना है यहाँ पर 3 dimension की figure कसमाप होता है थाक ट्क्ट्ड जाएगा यहाँ थाएगास थाक्यों